हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मेरे किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट चीज़ मैगी। आपने ऐसा मैगी चीज़ कभी नहीं बनाए होंगे। बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो इसे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने कुछ सामान ले लिया है। बस ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ हमें मैगी लेना है और यहाँ ये है मैगी। तो यहाँ मैंने चार मैगी लिया है, पाँच रुपये वाला। और यहाँ मैंने नमक लिया है, थोड़ा सा धनिया का पाउडर। और यहाँ मैंने लिया है ये जो मैगी का मसाला और यहाँ कुछ लहसुन कटा हुआ और यहाँ चीज़ जो मैं घर पे बनाई हूँ, होममेड चीज़ मेरे चैनल पे भी अवेलेबल है, आप देख लेना। उसके बाद यहाँ थोड़ा सा बीन्स लिया है और यहाँ मैंने लिया है प्याज जो इस तरह से बड़ा बड़ा साइज़ में मैंने कट करके रखा है। तो चलिए सब सामान रेडी है, तो अभी चलते हैं हम मैगी चीज़ पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो चलिए तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है। तो ये देखिए कढ़ाई गर्म हो चुका है। तो इसमें हम ये जो मैगी लिए थे तो इसको हम रख लेते हैं और ये मैगी को भी डाल देते हैं। और उसके बाद चले यहाँ हम लेंगे पानी, जो कि बस एक कप करीब पानी लेंगे, तो इसको डाल देंगे। और उसके बाद इसके ऊपर डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, पर बस आधा चम्मच ही मैंने नमक डाला है। उसके बाद इसके ऊपर डाल देंगे धनिया का पाउडर जो हमने रखे थे। और इसके ऊपर डाल देंगे ये है मैगी का मसाला जो चार पैकेट मिला था, तो उसको मैंने इसको निकाल लिया था। तो इसके ऊपर ये मसाले को डाल देते हैं, बस थोड़ा ही रखेंगे और सबको हम डाल देंगे। और उसके बाद चलिए हम ये कच्चे की मदद से इसे हम पलट देते हैं। बस जिस साइज़ से हम रखे थे उसी साइज़ से ही हम पलट देंगे। तो देखिए नीचे साइड अच्छी तरह से पक चुका है, तो नीचे साइड भी पक जाएगा। बस इसे साइज कर लेना है। तो पलटने के बाद यहाँ हम जो बीन्स को कट करके लिए थे तो इसको डाल देंगे, बस थोड़ा सा ही। और उसके बाद यहाँ ये जो लहसुन कटा हुआ लिए थे तो इसको भी डाल देंगे। और इसे डालने के बाद यहाँ हम डाल देंगे शेजवान चटनी। अगर आपके पास शेजवान चटनी नहीं है तो आप यहाँ टमाटर केचप को चारों तरफ से फैला लीजिए। और यहाँ आपको गैस को कम ही आंच रखना है, बिल्कुल ज़्यादा नहीं रखना है, बहुत ही कम। और इसके बाद इसके ऊपर हम इस तरह से सजा लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ शेजवान चटनी को अच्छी तरह से फैला लिया है चारों तरफ से। उसके बाद ये जो होममेड चीज़ था तो ये चीज़ को मैंने इस तरह से चारों तरफ से फैला लूँगी। तो ये देखिए इस तरह से फैला लेते हैं।
तो चीज़ को फैला लेने के बाद यहाँ ये जो प्याज को हम कट करके रखे थे तो इसके ऊपर पिज़्ज़ा का जैसा हम सजा लेते हैं। यहाँ आपके पास अगर कैप्सिकम हो तो आप यहाँ कैप्सिकम को भी इस तरह से सजा लीजिए। तो आप अपने हिसाब से ही सजा लीजिए। उसके बाद ये मैगी का मसाला जो हम थोड़ा सा बचा के रखे थे तो इसको इसके ऊपर डाल देंगे तो दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। मैं इसके ऊपर बस थोड़ा सा ही तेल डाल रही हूँ। अगर आप तेल नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, तेल मत डालिए, लेकिन थोड़ा सा ही तेल डालने से स्वाद अच्छा आएगा। इसके बाद इसको हम ढक देंगे। तो दो तीन मिनट के लिए इस तरह से हम ढक देंगे। तो ये देखिए दो तीन मिनट हो चुका है, मैं निकाल रही हूँ। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, ये बनके भी तैयार हो चुका है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे आप आसानी से प्लेट में भी निकाल सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। तो चलिए इसको मैं प्लेट के आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए प्लेट में मैंने निकाल लिया है तो बिल्कुल भी नहीं टूटा है। मैं आपको इसको कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप कट कर लीजिए तो आसानी से कट भी हो जाएगा। देखिए ये देखिए पिज़्ज़ा की तरह निकल भी आया है। तो इस तरह से आप घर पे बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप शाम के वक्त इनको अगर इस तरह से बना के देंगे। तो चलिए अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबा के ऑल कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँगी आपके पास पहले पहुँच जाए।
और कमेंट शेयर करना मत भूलिए। तो ये देखिए मैं पिज़्ज़ा को निकाल के भी आपको दिखा रही हूँ कट करके, बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है। अगर आप शाम के वक्त बच्चों को इस तरह से बना के देंगे ना, बच्चे बहुत ही खुशी से खाएँगे और बाहर से बिल्कुल पिज़्ज़ा मंगाने की भी ज़रूरत नहीं होगा आपको। तो आप इस तरह से घर पे बना के खाइए। तो चलिए अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तभी तक के लिए थैंक यू.